तो दोस्तों, अगर आपके पास भी Samsung का mobile phone है और आप अपने Samsung mobile phone में apps को update करना चाहते हैं तो कैसे आप apps को update कर सकते हैं, आज की video में यही हम आपको बताने वाले हैं। बहुत ही आसान सा, बहुत ही सिंपल तरीका आपको बताऊंगा जिससे आप आसानी से apps को update कर सकते हैं। ठीक है, तो करना क्या है भाई, आपको सबसे पहले आपको अपने फ़ोन के अंदर Play Store ऐप को ओपन करना है। ठीक है, Play Store ऐप को आपको ओपन कर लेना है। तो Play Store ऐप को देखते हैं भाई कहाँ पर है Play Store, ये रहा। तो इसी तरीके से आपको Play Store ऐप को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद भाई देखो यहाँ पर आपको ऊपर कोने में आपका प्रोफाइल जो उसी ईमेल से आपने ऐड कर रखा है अपना मतलब अकाउंट, वो यहाँ पर दिख जाएगी। तो आपको कोने में यहाँ इस पर क्लिक करना है। देखो मैं थोड़ा ऊपर कर लूँगा ताकि मेरी जीमेल आईडी ना दिखे। ये देखो भाई कुछ इस तरीके से आपको दिखेगा और यहीं पर आपको मैनेज ऐप एंड डिवाइस दिख जाएगा सबसे ऊपर ही लिखा हुआ। तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ क्लिक करते ही आपके सामने आ जाएंगे ऑप्शन update अवेलेबल, छत्तीस apps पेंडिंग update है। ठीक है, तो यहाँ से आप चाहे तो एक साथ यहाँ से update कर सकते हैं। डिटेल्स देखनी है तो भाई आपको Samsung phone में यहाँ पे करना पड़ेगा, सारी डिटेल आपके सामने आ जाएगी। अगर आप चाहें तो यहाँ से अपडेट ऑल कर सकते हैं, एक साथ में सारी देखो update होना शुरू हो जाएंगी। पर आपको करना क्या है भाई, इसमें आपका नेट भी यूज़ होता है। देखो यहाँ पे लिखा है अड़तालीस M B, nine point nine M B. तो यहाँ से आप क्या कर सकते हो, जिन्हें आपको आप ज़्यादा यूज़ करते हो केवल उन्हीं को update कर सकते हैं। उनके सामने आप क्लिक कर दोगे तो update होना शुरू हो जाएगा। तो जिनको आप ज़्यादा यूज़ करते हो उनको update कर लें। अगर वाईफाई से कनेक्ट है तो भाई आप सबको एक साथ update कर लें, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बाकी नेट चेक कर लेना, नेट हो तभी इसको update कर लेना। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.